पुलिस को शिकायत में संदीप दहिया ने बताया कि वह सेक्टर 25 का रहने वाला है। शुक्रवार दोपहर को वह अपने प्लॉट पर गया था। दोपहर डेढ़ बजे उसके mobile फोन पर दो कॉल आई। दोनों कॉल में एक एक मिनट बात हुई, जिसमें कॉल करने वाले ने धमकी दी कि कल तक 25 लाख रुपए तैयार रखना, नहीं तो तुझे गोली मार दूंगा। जिस पर संदीप ने पूछा कि आप कौन बोल रहे हो, तो उसने कहा कि मैं नीरज बवाना गैंग से बात कर रहा हूँ। संदीप दहिया ने पुलिस को बताया कि वह आई फोन का प्रयोग करता है, जिसमें रिकॉर्डिंग नहीं होती है। panipat की अनाज मंडी के आढ़ती से Gangster Neeraj Bawana के नाम से रंगदारी मांगने वाले का पुलिस ने 48 घंटे में पर्दाफाश कर दिया है। एक आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार किया गया आरोपी panipat के गांव भादड़ निवासी शीशपाल पुत्र बलवान सिंह है। आरोपी ने अमेरिका में ट्रक पर ड्राइवरी कर रहे अपने छोटे भाई रवि के साथ मिलकर panipat सेक्टर 25 निवासी आढ़ती संदीप से रंगदारी मांगने की योजना बनाई। रवि ने अमेरिका से 14 जनवरी को आढ़ती संदीप के नंबर पर कॉल कर 25 लाख रुपए की रंगदारी मांगते हुए न देने पर जान से मारने की धमकी दी। आरोपी शीशपाल करीब एक वर्ष पहले तक आढ़ती संदीप की दुकान पर ही अपनी फसल बेचता था। दोनों भाइयों को पता था कि आढ़ती संदीप के पास पैसा है। पुलिस पूछताछ में आरोपी शीशपाल ने खुलासा किया कि घर में 5 फरवरी को उसकी बहन की शादी है। रुपयों की जरूरत पड़ी तो दोनों भाइयों ने मिलकर योजना बनाई और 14 जनवरी को अमेरिका में बैठे रवि ने जानकार panipat के सेक्टर माइनस पच्चीस निवासी आढ़ती संदीप को फोन कर 25 लाख रुपए की रंगदारी मांगी और न देने पर जान से मारने की धमकी दी थी।